दो इसलिए आझ को अगे तो कि आखिए आउए क्वार्ट कि अच्छा जाए विश्रूप डिरेश्रू को दो यहाँ जाए है आज फर्स्सक्रास होगा ना तो यह को डिवनिंग लिख रहा था मैं तो वास्ट अपल गूद इवनिंग तो अल अप्यू और यह आज लेक्चर वन से स्टार्ट करते हैं ठेक है अज देट है हमारा 18 अप्रियल नहीं जो क्लास में कंटेंट पढ़ाऊंगा वह किसी वुक्स हो सकता है पास है वह किसी वुक्स हो सकता है लेकिन तुम्हें होंग वोक एक ही बुक से करना है तो मतलब एक बुक को ठीक से करना है तो तुम लोग ठीक से करो ताकि मुझे से पूछ सको से जसे चलते हैं तो इसका मतलब है कि सब्सक्राइब करने तो याद रहता है तो याद रहेगा देन यू सब्सक्राइब करने तो याद रखना पड़ेगा तो सब्सक्राइब कर देन सब्सक्राइब करो अगर समझ ना आए तो पूछ लेना कि मैंने क्या लिखा है तो अच्छा लिख सकता हूं लेकिन मैं जान के ऐसे ही जल्दिवाजी मैं से लिखता हूं डेफिनिशन है ना थेओरम और एंग्जाम्पल सॉल्व करना है तुम्हें एंग्जाम्पल के बाद क्या होता है एक्सरसाइब करना है लाइक इन नेक्स आज मैंने जो भी टॉपिक पढ़ाया वो तुम उस बु पूछ सकते हैं और यह सब के लिए एक्साइज होमवक होगा और एक्जाम्पल भी होगा तो तुम्हें बहुत पूछेंगे तो लोग समझेंगे तो लोग समझेंगे कुछ नहीं आता लेकिन मज़े के बाद यह जो बच्चा डाउट पूछता है वो अच्छा बच्चा हो वो जो नहीं पूछ पाता है वो उसको सीखना ही नहीं है तो अगर कहीं भी डाउट हो तो बेज़े पूछ हो कि उससे तुम्हाँ वह से बाकी भी सीखने को मिलेगा बहुत लोग पूछ नहीं पाते हैं तो अटो अच्छा लगता है जो बच्चा डाउट में पूछ से कर करता हूं कि तुम्हार पास बुक हो तुम देख सकते हो खोल के मैं बुक सही स्टिक लिए सब कुछ फॉलोग करूंगा कि अच्छ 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 पास जो बुक है फंडामेटल मैथमेटिकल स्टाटिस्टिक्स वाली यह तो में उससे पढ़ा रहा हूं तो इसमें चैप्टर तुम लोग जैम का सिलेबर सबको पता है मैं करता हूं जैम तो जैम 2020 का वेबसाइट है यह और इस पर तुम जाओ वेबसाइट खूलोगे जैम डॉटाट रूटी डॉटकी डॉटी डॉटी ने टुट वाला जैम करवा था तो उसमें एम्स का सिलेबर स्टम लोग डाउनलोड करना मतब खोलो बेटर यह आएगा तो हम यहां से स्टार्ट करेंगे ना सो मैं यहां से स्टार्ट करूंगा तो यहां से स्टार्ट करते हैं प्रॉबिलिटी पॉर्शन है पहला जिसे रैंडम एक्सपरिमेंट है यह से स्टार्ट करते हैं तो मेरा primary focus होता है like syllabus and previous year questions तो मैं class में syllabus के साब चलूँगा साथ में प्रीबियस एर भी मैं कराऊंगा भी साथ साथ में और दिन बुक तो रहेगा सीखने के लिए कि content कहां से हम क्या है कहां सब्सक्राइब कोई बुक चाहिए ना जिसमें लिखा होगा तो कोई भी बुक एक स्टाट करते हैं तो तो साट करता हूं रैंडम एक्सपरिमेंट से ओक्यूंट कि अच्छा है कि अच्छा है तो कोई बता तुम क्या जानते हो रैंडम एक्सपरिमेंट के बारे में कुछ भी बता सकते हो गलत सही बताओगे कोई दिक्कत नहीं है सर्फूस आउटकम इस नॉट कर दिफाइन बता है तो वर्ट खोले से प्रफ़र्डी वोनी चाहिए ठीक है तुमारा एक्सपरिमेंट का आउटकम रिजर्ट जो है सो पहले से पता नहीं होता है और एक्सपरिमेंट को रिपीट कर सकते हैं एडेंटिकल एंड सिमलर कंडिल सान में ओके ठीक है और कोई बताना चाहिए था सर एक्सपरिमेंट में किसी भी किसी भी चीज़ की प्रॉबबीटी आने के चांज लिप सकते हैं उस चीज में ओके थी कही यह तुम बता रहे है वो बैर नंट पर या मी इस not unique at identical conditions outcome is not unique okay outcomes are non predictable and more than one more than one non predictable we can we random word random with the way he fixed तो और बताना चाहेगा तो आल्मोस समलों को यह सब्सक्राइब कुछ लोग गलत भी बता रहे हैं तो उसको मैं करेक्च करूंगा कुछ और विता रहे हैं इस से रिरेटिट ने बात बता रहे हो सही है लेकिन वो किसी और सेंसनी है तो रैंडम एक्सपरिमेंट एक्सपरिमेंट है तो बुक में तुम देफिनिशन देखोगे तो लाई कैसा रहता है एक्सपरिमेंट जो बता रहा था लाइन एक्सपरिमेंट वूस आउटकम्स आर नोन ठीक है आउटकम जोगा मोर नन वन होगा तो आउटकम्स आर नोन बट इग्जाक्ट रिजल्ट कैन नॉट प्रेडिक्टेड इन एडवान्स ठीक है नोन बतलब आउटकम्स तुम आउटकम्स आर नोन बट इग्जाक्ट रिजल्ट कैन ना फेडिक्टेड डिफिनिशन जो है ना लगे हमने अपने वर्ड में लिखा है तुम कैसे और विपने लिखा होगा बट सेंसे होनी चाहिए नोट का उटना वो नहीं है तुम कैसे ड तो हम क्या से रिफाइन कर रहा है कि experiment जिसका possible outcomes बता होगा और outcome more than one होना चाहिए तुम यह भी वेंचन कर सकते हो कि outcome must be more than one but exact result cannot be predicted in advance मतलब तुम experiment करने से पहले नहीं बता सकते कि क्या exact result for example जैसे हम लोग coin toss करते हैं तो सबसे easy experiment यह है कि tossing a coin या throwing a coin तो इसमें तुम्हें क्या पता है possible outcomes क्या है तो इसमें क्या possible outcomes सबको पता है कि लगी क्या तो head आएगा या tail आएगा या कोई एक आएगा बट exactly हम नहीं बता सकते क्वाइन फेका और हम पहले 100% हो रहे नहीं हेड ही आएगा तेल ही आएगा इसा नहीं कह सकते तो मतलब यह है कि इस गोग आए यह रान्दम एक्स पर्यमेंट हुआ इस तरह सिया थ्रोविंग डाई यह सब बचपन सी यह सब पढ़ते आये हो गए ज्यों बहु जो सब या तो यहां पर हमें पता है कि पॉसिबिलिटी है पॉसिबल आउटकम्स है आउटकम्स आर लाइक तुम्हें सब को पता है कि 1 2 3 4 5 6 इसमें से कोई एक आएगा बट हम एडवांस में पहले क्वाइन या डाई को थो करने से पहले से और भी नहीं बता सकते कि एक्जेक्टली क्य कि यही आना है तो एक एक एक्षेक्ट पॉसिबल आउटकम्स अरोन बट इग्जेक्ट इजल्ट कैन नोट बीप्रेटेट इन एडवांस जैसे होगा कि मैं बोलों अप्वाइन इस तॉस्ट अंटेल हैट कम सब हैट कम सब तो बताओ इसके पॉसिबल आउटकम्स क्या हों होंगे इसमें तो वट्टर पॉसिबल आउटकम्स है यह कोई बताओ सो वट्ट इस एक्जांपल मैंने कहा कि टॉसिंग तो इसमें टॉसिंग कोईन में था हैट यह टेल आएगा तो फ्रोइंग डाई तो वन टू-टू-345 अब मैं क्या बोल रहा हूं कि अक्वाइन इस तो तूम्हें आउटकम्स हो सकते हैं पॉसिए पॉसिबलिटी यह लिखना है तो एक सुछी यह हूँ परकि की कि पहले तेल आया फिर एडाया है किए कि हमारे एक्ष्परिमेंट कह रहा है कि तब तक कि स्थ ग्रेंगे जब तक कि हेड does he so tell head हो सकता है ऐसा हो सकता है कि तीन बार तेल थो एक पिर एक बार है और यह चलता रहेगा infinite ताइम तो इसमें infinite number of outcomes हैं अब यह नहीं बता सकते कि पहले बार हम टॉस क्या है यह नहीं बता सकते कि पहले बार में हैड आएगा तो हम तब तक डाई को फो करेंगे जब तक की हेड ना जाए तो यह possibility है कि यह फॉर्स time में head आ सकता है या second time में या third time में या fourth time में या fifth time में हम सोगा तो यह possibility है हम स्योड नहीं है मैं exactly यह नहीं पता कि exact result कि आने वाला लकिन यह पता है कि यह possibility है सो यह भी एक्सपरिमेंट होगा यह जैसे और आगे बढ़े हम तो जैसे मैं कर बात करूं कि जैसे मालो lifetime of आफ जैसे बल्व है यह सब जैसे आगे प्रोड़िटी में यह डियलाय अप्लिकेशन इस तरह को सब्सक्राइब लाइफ टाइम ऑफ बल्व मालो इन सेकेंड्स बोल दो कि अगे सो बताओ अगर मैं बोलो फॉसिबल आउटकम्स क्या है कि पॉसिबल आउटकम्स और शोड़ाइब इन टीन एट यह देन एक्स और लेश देन ईन राइट तो यह हैutz जिरो टु भी खड़ी दे और भी खराब हो जाए स्टर्टिंग में खराब ही हो या हो सकता है कि बतलब उसका लाइफ टाइम क्या आउटकम्स का क्या है यह एक इंटरवल आ गया से ओल पॉसिबल आउटकम्स यह है तुम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि बलब की जिंदगी दस सेकेंड क की है या एक लाग सेकेंड की है या दस साल की है उसके हिसाब से सो यह ओल पॉसिबल आउटकम्स है इंटरवल जरो इसका मतलब यह हुआ कि मैं लिखूं तो इसको थोड़ा आगर कि मैंसे दिखा हूं सेट कर फॉर्म में सो टी सच दैट टी इस मोर दन एकूल टू जिरो इ सांप्पेस कि सो इस समघ्स अमरे यह ली आ यह ещё कर फॉन्हार से हुआ चर्स पर रहें है कि अगर स्पेस है तो यह सब भी सबको पता होगा तो पहले जिन लोगों को पता है बताओ सैंपल स्पेस क्या होता है तो और किसी के बास कोई और डेफिनिशन है यसे अपने बास यहीं देफिनिशन है कि यह सबस्पेस क्या होता है कि कोई एक्सपेरिमेंट तुमने किया और उसके जो भी पॉसिबल आटकम सहब सकते हैं यहां यह सांपल स्पेस है उस एक्सपेरिमेंट का तो सांपल रखेस क्या होगा कि सेट ऑफ आल पॉसिबल आउटकम्ट को यह बहुत बेसिक करने तो जिन लोगों प्रवालिटी फोड़ी पढ़ी होगी तो उनको पता होगा या भोल गया होंगे नहीं तो पता सबको होगा सेट अफ आल पॉसिबल आउटकम्स आफ अन एक्सपेरिमेंट या अफ रांडम एक्सपेरिमेंट अब गुण अब इसका अलाग अलाग यंटेट वख व Soph Canada टूम देखो खें लिए अच्टा सोब सब्सक्राइब कर दूबन गुदा के अच्णॡब हो यांच estás Así one भी के रोचयी की में उम्यगा यूज किया हुआ है तुम्हारा गुत्यकुर में अलग अलग तुम देखोगे मैं इसे पड़ता हूं सॉसे होगा यह नोटिशन अब जिसे पीछशे मुने पर देखा उसी कंटीनिव कर लेता हूं जैसे बीछाथा था a coin is tossed just एक बार तो इसका जो sample space मैं लिखके चलता हूं तो head या tail जैसे हमने discuss किया दूसरा example हमने लिखा था कि a die is thrown ठीक है तो इसका sample space है one two three four five six तीसरा example हमने consider किया था कि a coin is just until a head comes up है ना head comes up तो तुम्में से बताया था किसने रिक हो सकता पहले बार में हैड आ जाए या हैड़ टेल स्वरी हमें हैड चाहिए तब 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 experiment को continue करेंगे जब ना जाए तो टेल के बाद हेडा सकता है डबल टेल के बाद हेडा सकता है ट्रिपल टेल के बाद हेडा सकता है यह चलता रहेगा यह इस तरह से possibility है फिर fourth example हमने discuss किया कि lifetime of a bulb अना bulb in second हमने लिख दिया था seconds so in that case हम देखा था कि इसका जो होगा this is interval zero to infinity so interval का मतलब है t belongs to real number such that t is more than equal to zero okay जैसे एक दो और example लिखें कि a pair of coin is tossed है ना इस तरह से तुम जानते हो तो इसका भी बहुत easy है सबको पता है कि pair होगा चलो कोई बता था ही सबको इस तरीके से है या जैसे हम अगर बोलते हैं कि a pair of die is thrown कि यह सब questions में आते रहते हैं यह सब experiment pair of die is thrown तो इस is thrown like two dice को हमने एक साथ throw किया तो बताओ इसका क्या होगा 111213141516 फिर 212223 ऐसे करके 11121314 1516 रैसे हो सकता है 21222324 2526 ठीक है a 313233 234 35 36 and similarly 41 42 43 44 45 46 56 and 51 52 53 54 55 and 56 and next वो सब्सक्ता है 61 62 63 64 65 and 66 ठीक है यह ओल पॉसिबल आउटकम्स हैं जो हमने लिख दिया अब तुम डागनल पर ध्यान दोगे यह वो एलिमेंट्स हैं जहां यह एक्स कॉमा वाई टाइप का है जहां एक्स वाई एक्कॉल है और इसके ऊपर देखोगे अगर तुम तो एक्स लेस देन वाई मतलब यह आउटक सद्बाइब गया तो एक्स य की वैलू इन में से हो सकती है तो इसके पर निए इस आउटकम पर ये लिखान पर equivalent है यह सब थोरे observations है जो तुम खुद भी कर सकते हो इनको इस तरह के add करेंगे sum 6 होगा यहां इसको include करके फिर यहां sum 7 वाले यह सब है इस तरह से तुम देख सकते हैं sum 8 वाला है फिर इन सब का sum 9 होगा इसका sum 10 है 3 है sum 11 and sum 12 so इस तरीके से हैं so you can observe it minimum 2 sum हो सकते है maximum 12 यहां अना minimum जिसे आगे आता है अभी हम random variable आगे जब करेंगे तो आता है कि X is the sum of the number obtained on the die तो उस case में minimum sum 2 हो सकता है maximum 12 हो सकता है फिर उसका probability distribution कुछ लेता है discreet में तो यह सब कुछन lower classes में भी था 11 वे था तो बेसिक probability के लिए तुम लोग भी 11 का NCRT कर सकते हैं एक वारी तक तुम्हारा एक basic clear हो जागा problem mainly practice करना है क्योंकि jam में आते हैं मतलब minimum एक या कुछन तो आता ही है कभी-कभी तीन-चार कुछन भी आ जाते हैं मतलब लाइक चार नंबर का कुछन आता है कभी-कभी 8-10 नंबर के भी आएं किसी साल में तो डिपेंड करता है जो करता हूं तो अब आगे कंटिव करता हूं तो अब यह आगे कंटिव करता हूं सो दिस यूनों अल्रेडी यह सबको पता है एंड तो निक्स्ट वर्ड आता है अब यह मने क्या देखा रैंडम एक्परिमेंट सांपल स्पेस एक वर्ड अक्षर यूज़ होगा इवेंट अना तो वर्ट इस इवेंट अन इवेंट इज़ा सब्सेट अब सांपल स्पेस्ट इवेंट जो है अडट इज़ा सब्सेट अफ सांपल स्पेस्ट इज़ा पर पास जो भूक है गुपता गपूर में यह इन्होंने चैप्टर थ्री से स्टार्ट किया है तो अभी तो बेसिक चीजह है जो अल्मोस्ट सब को आते ही होंगे वहीवाली चीज़े करना तो क्या होगा सिंपल सबसेट है स्टार्ट अफ अज़े को इनी सबसेट अफ अफ और सांपल स्पेस ठीक है इस कल टॉड थैसे ने विद बाइट कोई भी एक सबसेट लो तो वो एक इवेंट होगा अज़े नी सबसेट अफ एस सांपल स्पेस इस गाल अफ यह दूट आप इसको होंब लोग डिडर गरते कोई भी लेटर तुम्हें भी सिखा ले सकते हो ना एटी सी तो मोस्ट लीज इसका है यह सब लेटर से यह लेटर यूट कोई देख कर नहीं है तो मेंली यह है कि that is जो इवेंट है अगर यह बोलता हूं मैं that is subset of sample space s बोलो या omega बोलो तो event is a subset of sample space for example जैसे देखो मैं एक simple example लेता हूं जैसे हम लेते हैं a coin is tossed तो यह एक random experiment है इसका sample space आया था head 10 ठीक है so this is experiment okay this is random experiment and यह है sample space okay अब इसका अगर events लिख हो गए तो बताओ इस sample space के पास कितने events होंगे यह इस experiment के पास कितने events होंगे चार इवेंट होंगे क्या क्या होगा वो एक होगा head और एक tail एक head tail एक होगा कुछ नहीं 5 यानि हाँ head tail हो सकता है head tail दोनों हो सकता है और 5 यह हो सकता है so like we can call it e1 इसको e2 बोल दो ना e1 है e2 है e3 है और e4 है इस तरीके से तो है इसको जब भी ऐसा होगा empty set होगा इसको नल इवेंट या या impossible event भी बोलते है इसको impossible event जब भी कोई event empty set के equal है obviously empty set हमेशा एक event होगा क्योंकि empty set हर set का subset है तो sample space हमारा कुछ भी हो empty set का subset होगा ही because empty set is subset of every set तो हर experiment का एक event null set हो सकता है या उसको impossible event बोलते है या null event बोलते है और यह जो है e4 जो हमने लिखा है तुम देखोगे यह sample space के ही equal है तो फिर से every set is subset of itself तो हर sample space खुद का subset है तो वो भी एक event होगा क्योंकि sample space के subset हमेशा और हर set अपने आपका subset है तो sample space भी खुद का subset है तो यह भी एक event होगा तो इसको बोलते हैं हम लोग सर्टेन इवेंट सर्टेन इवेंट और स्योर इवेंट सर्टेन इवेंट या सिर्टेन इवेंट कोई भी एक नेम यूज़ कर सकते हैं तो यह तो हम बता रहे थे हैं जैसे next ऐसे हैं तो टोटल माल लो अगर ऐसा है कि इव यह काडिनरिटी ऑफ सांपल स्थेस माल remote है मतलब सांपल में है तो टोटल नूमबर ऑफ एवेंट कितने हो सकते हैं उस इक्स्प्रिमेंट के पास ए सब्सक्राइब कि अगर मैं बोलाओं कि एक सब्सक्राइब लगा रहा हूं सब्सक्राइब सब्सक्राइब लगा रहा हूं पर बोल रहा हूं तो जब सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब आगे आएंगे इवेंट के बाद इसमें कहले खाया सब्सक्राइब अगर मैं बुक में देखो इन्होंने स्टार्ट किया है इस तो छोड़ सकते हो दें रादम एक्स्परिमेंट क्या है आउटकम क्या है तो आउटकम जो है रिजल्ट जो भी हो सकता है एक वर्ड आता है तो यह होता है डिजॉइंट इवेंट एक वर्ड आता है डिजॉइंट इवेंट या इसी का दूसरा नाम है नूच्वली एक्स्क्लूसिव इवेंट है ना बताओ क्या होता है तुम लोग जानते होगे इसको ना है डिजॉइंट इवेंट ऑफिंट आ मतलब कोई दो सिट है बनाव और सेग अगर संप्लूसिट सब्सेट है तो इवेंट है तो इवेंट भी एक सेट है संप्ले सब्सेट है सो तुम्हारे पास दू और ओर आंग तू की बात कर रहा हूं ृतिक ए माल नो हमारे पास डिस्जॉइंट इवेंटS if and only if A intersection B is equal to 5 वतल्छ कुछ भी common नहीं होगा दोनों में दोनों में कुछ भी common नहीं होगा for example यहां तुम देखो E2 और E3 जो है डिस्जॉइंट है कुछ भी common नहीं है और यह जो impossible event था या 5 तो हमेसा डिस्जॉइंट होगा दूसरे के साथ तो A and B are disjoint event या mutually exclusive event है तो उसको बोलेंगे A and section B 5 होगा जैसे more than one है तो उस case में क्या होता है मालों तुम्हार बस कई सारे event हो सकते ना तो एक word आता है pairwise जो हम बोलो नहीं बात करें pairwise disjoint है ना तो यह word का बाता है जैसे मालों तुम्हारे बस बहुत सारे events है for example हमारे पास ना इसे मैं generalize कर देता हूं कि if e1 एक event है e2 दूसरा है e3 दीसरा है and so on eN so R N Events मालों आच चाहे associated with नबस्ट ऐस्ट राना वायरे जए एक तो अ बना मतलक्त आंपारिमेट न एक तर्मसे घर Alsoiated विथ टूर्डा से सकते ड्रॉचय असे आम जोस्ट न लुटाना है जो हमने एयन कोंसिडरर क्यों एiltम एटमेंत एटू दूसरा इवन इसी तिससे ला सो या अनिवेंट संप्रिमेंट विथ सांपल स्पेस आज़ेता ग्रक्राइब एस्व ले सकते मैं वेमेगा लेकर चलता हूं तो और आर मतलब यह इवेंट्स आठ यह है यह इस हम लिक आएवेंट्स आर पेर बाइज दिसन्ट यह जो तो इसका मतलब यह हुआ, if and only if, कब होगा, तो इसका definition कोई बताओ, बताओ, obvious नाम से ही के लिए रहे है, तुमाड़ी आवाज स्थोरी से वो घरवड़ा कहा रही है, मतलब तुमाड़ी नहीं आ रहा है, हाँ, तो लाइक ऐसा है, कि EI intersection EJ is equal to 5, for all I different from J, है ना, IJ जब different है, तो common कुछ भी नहीं आना चाहिए, क्योंकि I अगर equal होगे, IJ कि दो E1 intersection E1, E1 या जाए, तो EI intersection EJ should be equal to 5, 5 मतलब Null Set या Empty Set, for all I different from J, तो ये pairwise, मतलब किसी भी दो को तुम consider, you take any 2, E1, E2, या E1 के साथ E3, या E2 के साथ E4 लेलो, तो कोई भी 2 consider करोगे, तो उसमें Empty Intersection 5 होगा, तो ये जो collection है, ये pairwise disjoint बोला जाएगा, अगर किसी भी 2 का intersection लेंगे और वो 5 आजाएगा, अगर 2 ही है, तो उसको disjoint बोलो, या mutual exclusive बोलो, या इसको pairwise disjoint है, pairwise, उसमें 2-2 करके, ये चीज़ाएगा, तो इस तरह का word अगर use होगा, इसका मतलब है कि pairwise बात कर रहा है, ओके, आगे बढ़ते हैं, जैसे अब क्या आता है, तो कुछ terms और में discuss करूँ, तो equally likely events होते हैं, like equally likely बोलो, या, सो एक word आता है, equally likely, ऐसे मैं outcomes के term में define करता हूँ, equally likely outcomes, तो क्या होगा, जैसे एक example बिताता हूँ, जैसे देखो, तुम लोग हम अगर बोलते हैं कि coin को toss किया, head tail outcomes है, obviously, तो अगर जो coin है, वो unbiased है, तो तुम लोग जानते होगा पहले से कि इसका chance 50%, इसका chance 50%, 50% मतलब 50 upon 100, तो 1 by 2, 1 by 2, तो अगर coin को toss करते हैं, 50% chance head आने का, 50% chance tail आने का, मतलब half probability head आने की, half probability tail आने की, तो ये जो sample space है, इसके outcomes होए, वो equally likely होए, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं, जैसे मानलोग coin जो हमने बात किया, वो unbiased है, बतलब unbiased है, ये biased है, ठीक है न, तो chances दोनों के equal नहीं है, ठीक है, तो equal नहीं है, तो इसका मतलब उसके समें क्या बोलेंगे, equally likely नहीं है, जैसे अभी हमने यहां बात कर रहें, देखो, एक experiment लिखा था हमने, even मानलोगी, तुम्हारा coin जो है unbiased है आपे, इस experiment देखो, मतलब यह हो गया, head आने का chance और tail आने का chance इक्वल है coin को, still यह जो sample space है, यह इसके outcomes equally likely है क्या, you can check, coin unbiased है, unbiased मतलब coin को toss करेंगे, head आने का chance half, tail आने का chance half, 50-50%, so, but do you think this sample space has equally likely outcomes? no sir, नहीं होगा ना, अगर तुम खुड़ा आगे जाके बात करें, so head आने का chance होंगे, one by two, जिसमें बता रहा हूँ, और tail head आने का chance क्या होंगे, पहले tail फिर head, one by two, one by four, one by two into one by two, क्योंकि एक बार toss करेंगे, tail आने के half, but next time tail आने के half into half, क्योंकि coins हमेशा independent होगा, first toss और second toss हमेशा independent होगा, क्योंकि second toss को कोई फर्क नहीं पड़ता है, कि first toss पे head आया था या tail आया था, वो favor नहीं करेंगा तो independent रहेगा, तो हम बाद में बात करेंगे, event independent क्या होता, बात करेंगे, so अभी जैसे tail into head का one by four होगा, so इस sample space में outcomes equally likely नहीं है, तो यह वो बाला formula काम नहीं आगा, जो हम करते है number of favorable outcomes upon total number of outcomes, वो कहां काम आता है, जब तुम्हें पहले से पता हो कि outcomes are equally likely, जैसे हम बोलते हैं न, die पे one आने के क्या chance, the one by six, तो कि हम भी assume करके चलते हैं कि हर phase के आने के equal chance है, तो हम generally half लेते हैं, क्योंकि हम भी मान के चलते हैं कि कोई जो हो अनबाइस है, तो मतलब sample space के outcomes equally likely है, तो हम ऐसा करते हैं, हाफ-ाफ लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी experiment हो सकते हैं, जहां पे sample space के outcomes equally likely नहीं हो, so, so, like, जैसे बुक में गुपता कुपल में बुक इन्होंने यही term यूज किया है, equally likely event, तो यह बताना चाहरा है, कि वो event जिसमें हर outcome की probability same हो, so, like, इसके word में अगर देखे, तो outcomes of the trial are set to be equally likely, if taking into consideration all the relevant evidence, there is no reason to expect one of the preferences of the other, मतलब ऐसा ही यह बता रहा है, so, like, किया हुआ क्या, so, it's better outcomes से ठीक है, outcomes of event, ठीक है, बसका मतलब समाहिना तुम्हें, कि like, if occurrence of all the outcomes, of that event, of that event, are equal, ठीक है, अगरेंस equal है, बना कोई favor नहीं करेक्ट, सबकी chances equal है, then, वो equally likely होगा, then, outcomes are equally likely, outcomes are equally likely, of that event, मतलब वर्डी बता रहे हैं, मतलब क्या, equally likely बतलब सबकी एक्वाली, so, कोई जोड़ी नहीं हर इवेंट equally likely हो, okay, next क्या है, independent event, अगर general term में discuss करोगे, so, जैसे मैं अभी, आप probability के term में, तो प्रॉडी हमने introduce नहीं किया अभी, अभी हम probability की बात नहीं कर रहे हैं, हम बस experiment से आगे बढ़ रहे हैं, so, अभी तुम बात करोगे, like independent events की, तो अगर मुझे वर्ड में किसी को समझाना है, तो क्या बताएंगे, बताओ, अगर मैं पास दो event है, E और F, मैं बोलूँगा दूनों independent है, इसका क्या मतलब हुआ, बिना probability को use किये, sir, एक की, एक का होने, एक की, होने की probability दूसरे से independent है, हाँ, मतलब पहले event में, जो भी outcome आ रहा है, वो effect नहीं करेगा, दूसरे वाले, हाँ, ठीक है, तुम इससे ही बतारे, तो ऐसा है, क्योंकि हम बाद probability के term में लिखेंगे, अभी हम ऐसे logically बता है, तो ऐसा है कि, two events, मैं two के term में बतायता हूँ, हाँ, बताओ, किसको बताना और दूसरे वर्ड में, probability of A given B is equal to probability of A, हाँ, लेकिन अभी probability हमने अभी नहीं पढ़ा है, तो अभी probability हमने नहीं इंटर्ड्यूस किया है, probability इंटर्ड्यूस करेंगे उसके बाद, अभी generally हम बताना दिन independent का मतलब क्या है, So, two events A and B are independent if occurrence, if and only if occurrence of one event will not affect the other, हाँ, occurrence of one event will not affect the other, okay, so two events A and B are independent if and only if occurrence of one event, will not affect the other, तरे, disjoint भी होंगे है अगर independent है, नहीं नहीं, दोनों अलग अलग बाद है, independent एक अलग बाद है, disjoint एक अलग बाद है, दोनों में कोई relation नहीं है, दोनों दूर की डिस्दार भी नहीं है, ठीक है, तो दोनों दूसरे के नहीं जानते हैं, तो उन दोनों में कोई relation नहीं है, बताऊंगा आगे, मतलब ऐसा कोई जबूरी नहीं है, कि independent है, तो दिस्दार का डिस्दार भी नहीं है, वो अलग बाद है, दोनों अलग अलग चीज़ है, वो हम probability अभी जब introduce कर लेंगे, तब probability का term में बताऊंगा, तो ऐसा नहीं है, मतलब हमने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है पीछे, तो डिस्दार में क्या पढ़ा था, हमने डिस्दार में पढ़ा है, कि A intersection B 5 होगा, मतलब, A B में कुछ भी common नहीं होगा, और हमने independent पढ़ा है, independent पढ़ा है, कि लाइक एक होने के जो चांस है उससे बी को कोई फर्ट नी पर रहा है एक का कुछ भी चांस है उससे बी को कोई फर्ट नी पर रहा है मतलब मैं एक्जांपल्स देकर समझाःता हूं occurrence of a will not be affected by not be affected by yeah factor effected in english so effected of effect or effect same word so occurrence of a will not be affected by occurrence of p and vice versa jay i doubt that right independent events clear that a lot of sample spaces ka intersection language to hi a tie to take element common line as a common just my example let us just a little experiment liya tossing a pair of point tossing a pair of points या आगे आएगा मतलब ऐसा है कि like tossing a pair of points तो जैसे मैं अगर बात करूँ कि एक event a ले तुम like head head and चलो head tell और b ले लो head tell and tell tell ले लिया तो अब इसमें probability use करना पड़ेगा अच्छा प्रोल्टी एगर मैं use करूंग तो इसका यहां तो बो हो जाएगा तो यहां वो सटिस्फाइब कर जाएगा इंडिपेंडेंट हो यहां जो मैं एक्जामपल लिख रहा हूं आगे लिखता हूं तो एंटर सेक्षण बी निकाल रहे हैं तो वह अब इंडिपेंडेंट्स की बात करते हैं तो इससे प्रूफ करना पड़ेंगा तो यहां प्रूफ कर देता हूं उसको एक इंडिपेंडेंट्स होगा तो यह कैसा एक्जामपल है जो इंडिपेंडेंट्स है लेकिन नहीं है तो जैसे तुम जो बच्वन पर उसको यूज कर लेता हूं तो प्रॉबड़िटी ऑफ ए क्या होगा प्रॉबड़िटी पढ़ें तुम दो वन बाइटू वन बाइटू सिंपल से हमने देखा था पेर ऑफ क्वाइन है तो सांपल स्पेस में इसका भी है अब मैं आप से पुझे हूं प्रॉबड़िटी ऑफ ए इंटर सेक्शन बी वन बाइफ तो यह मैं आगे पढ़ूंगा सबने देखा होगा जिसने नहीं देखा है तो थोड़ा सा पेसिंस रखो यह बस प्रूफ करने के लिए मैं आगे वाली चीज़ अभी यूज़ कर रहा हूं तो एक डेफिनिशन होता है कि एन बी आर इंडिपेंडेंट इफ इस हापन्स यह प्रॉबड़िटी मैथमेटिक इन डेफिन देख है यहीवाला लेकिन डिसवाइंट नहीं है तो हमने यह चीज़ को गलत प्रूफ करना है तो एक एक्जाम्पल काफि जैसे किसे ने कोई statement बोला तुम उसको एक एक्जाम्पल दे दो जो उस line को गलत करता है तो गलत हो गया लेकिन कोई statement है और तुमने करोड़ एक्जाम्पल दिये उसके सपोर्ट में कि सही है फिर भी वह सही नहीं होगा क्योंकि mathematics का जो logic वह ऐसा है प्रूफ है तो always प्रूफ होगा मतलब इंफनाइट टाइम के लिए मतलब तुम example से कभी प्रूफ नहीं कर सकते किसी चीज़ को लेकिन गलत करना है तो एक एक जामपल एनफ है तो अभी जैसे मैं जो स्टेटमेंट है ना किसी ने बोला तो ना पूछा तो तुम्हें से कि independent है तो क्या disjoint होगा तो हमने एक एक जामपल बनाया जहां पर यह दिखा दिया कि independent तो है लेकिन disjoint नहीं है तो वो लाइन गलत हो गया तो इस तरीके से यह जाम में भी ऐसे मैं काफी करूंगा जब कुस्टन सॉल्व करेंगे कोई तो लेट सेम एक्सपरिमेंट कर रहा हूं पेर ऑफ क्वाइन इस तो सबको सांपल स्पेस पता है मैं सेम एक्सांपल ले रहा हूं चलो एच एच और एच टी ले लो और बी ले लो टी एच और टी टी ले दिया तो बताओ ए इंटर सेक्षन बी क्या आएगा तो यहां से मतलब यह पता चल गया कि a and b are disjoint तो हमने एक्जाम्पल ऐसा लिया है कि जो disjoint हो अब मैं कोसिस कर रहा हूं कि यह independent ना हो तो देखो तो यह हमने यहां से दिखाया कि यह disjoint है अब चलो probability of a बताओ 1 by 2 1 by 2 probability of b 1 by 2 1 by 2 and probability of a intersection b 0 क्या मैं बोल सकता हूं यह 0 equal है pa into pb के नो सर नो तो इस लाइन का क्या implication हुआ यह बताना चाहरा है कि a and b are not independent तो मैंने एक और एक्जांपल बना दिया जिससे यह हो गया कि disjoint है तो जवड़ी नहीं independent हो बहुला ना दोनों दूर करी से जार भी नहीं है मतलब इन दोनों में कोई रिलेसन नहीं है इंडिपेंडेंट है तो डिज्वाइं होगा नो इन दोनों में कोई रिलेसन नहीं है ना मतलब एक दूसरे को यह नहीं जानते हैं तो ऐसा कभी डिलेट्नी करना है जी जैसे इंडिपेंडेंट है तो इंटरसेक्शन वाली प्रॉबैबिलेटी जीरो हो जाएगी तो फिर तो वो इंडिपेंडेंडेंट हो नहीं सकता ना अगर वह प्रॉबलिटी किसका इसका इसका एक यह है कि वह एक्षुली नहीं होने चाहिए ऐसा हो अगर पी एक तुम तो लाइन के रहो यह राइट बट यह कंडिशन लगाना पड़ा अगर एक को एंप्टी ले लिए तो जैसे एक्जांपल के तौर पे राइट तो लाइक इफ ए इस नॉन एंप्टी एंड बी इस नॉन एंप्टी इन डाट केस होगा क्या एंटर सेक्शन भी पी ए तौर पीवी तो अगर डिज्वाइं थैस ए एंड बी आर डिज्वाइं ठीक है और हमने नॉन इंप्टी लिया है मतलब यह बोलना चाह रहा हूं कि प्रवाइल्टी ओफ ए मोर दें जीरो है और डिज्वाइं लिया हो इंटर सेक्शन क्या है जीरो हो गया तो यह कभी भी इसके एक्वल तो नहीं आएगा रख में तो इसका मतलब है कि ए एंड बी विल नेवर बी इंडिपेंट थेक है तो यह कहना चाह रहा हूं कि अगर डिज्वाइंट है तो वह इंडिपेंट कभी मतलब दोनों एक साथ नहीं होगा लेकिन यह ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं अगर मैं ऐसा एक्जाम्पल लेते कि A का प्लाइट्साइडग को गाठी स्अप exactamente ज्याएग दकी दोनों गलविट को च्छाएगा ऑगर कोई एक इंडिपेंड शेयकर है तब ग्रॉआशेघ क्रूं करे को चैंट आदर ज्यांद से ज्यादा तो अब हम आगे आते हैं तो अभी हमने डिस्कुस किया है न इवेंट स्पेस और सिग्मा फिल्ड शेम सेम अलग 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 वर्ट्स दिये तो इसलिए मतलब सिग्मा फिल्ड वही है इवेंट स्पेस की बात करती है मैं बता जैता हूं किसिग्मा फिल्ड क्या ओते हैं हां ठीक है इन पावर सेट तुम बोल रहे होगे संपल स्पेस ना वह आते हैं आपे हम सो वह सिक्मा फिल्ट का ऐसे बाद पड़ेगा जब हम प्रोडिटी डिफाइन करेंगे जानते जो पड़ें तो जानते प्रोडिटी एक फंक्शन है जिसका डॉमेंड सिक्मा फिल्ट है और रेंज जी रोगा तो अगर इसको में प्रोडिटी पड़ेंगे उसमें जो सिक्मा फिल्ट होता है तो बाइड इफॉल्ट हम पावर सेट ऑफ सांपल इस लेते हैं बड़ सिक्मा फिल्ट है अगर कुछ भी नहीं दिया है तो बाइड इफॉल्ट हम जो पड़ते हैं जो अभी जो हम पर रहे हैं वहां पावर सेट आफ तो इस लोगों को याद है वर्टिस सिक्मा फिल्ट है सब्सक्राइड ना इफ लिए अग्राइड पावर सेट अगे तुम्हें एक्जांपल बता दिया लेकिन इक्जेक्ट डेपनिशन क्या है स्रेश याज पावर इस अप्छिशन अपसेट्स अदर वीच इस अप्लोगी मेंट अब्सक्राइड उनियंट व्हिंट विद्ट ओंट एंट इस अव्द सेट और सांपल स्पेस ओमेगा देखो मैं क्या बोला कि सिग्मा फिल्ट क्या है एक सेट है किसका सेट है सबसेट ऑफ साम्पल स्पेस बतलब साम्पल स्पेस का सबसेट लो और उसका फिर सेट बनाओ अब कुछ कंडीसन है उसमें पहले कंडीसन है कि फाइस उडबी इन डैट मैं एफ लिख रहा हूँ सिग्मा फिल्ट कर यहां पर यह सिग्मा एलजवडा भी बोलते हैं तुम एक मिजर थिऊड़ी सब्दिक आता है उसमें इसी को सिग्मा एलजवडा बोला जाता है तो इसमें होना चाहिए दूसरा है कि अगर ए है अगर ए कोई इफ में है तो ए का कॉंपलिमेंट उसमें होना चाहिए यह कंडीसन है अगर ए सिग्मा फिल्ट में है तो कॉंपलिमेंट होना चाहिए तीसरी कंडीसन है कि लाइक अगर एवन एटू अन लाइक तुम तरी इंफिनाइक नंबर हमने सेट कंसिटर किया sequence of you can say events a1 a2 dot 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 sequence है these are in f dot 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 नहीं मतलब लिमिट नहीं है देन यह भी देन है implies को देन बोल सब्सक्राइब सो देन यूनियन जो इसके होंगे यूनियनियन सफ ऐाइज आइं फ्रॉण 1 तो इंफिनिटी आइं फ्रों 1 तो इन्फिनिटी यह में से कुछ जाता हूं सबसेट ऑफ सांपल स्पेस ओमेगा सब्सक्राइब करता हूं सबसे इजी एक्सपरिमेंट है टॉसिंग यह चीक है अब क्या है इसका हमारा सैंपल सबसेट लिख लेते हैं पहले सबसेट्स ऑफ ओमेगा क्या क्या है आर तो एक फाई हो सकता है अब हो सकता है इस आर पूर संसेट ऐज पॉसिबल है अब तुम्हें BOBella ने संस्पट करnai हो एक ली है ना फरत इस Dan से होने घ् opens and appelle करना पड़ेका है एक पहला कंडीमें सन ऑसमें अगर यह सिर्फ लोगों को लेतے हैं तो पाई है यह तो सब्सक्राइब ओमेगा ठोन अभीघनतब्र है जितने भी सेट उसके अंदर है उसका यूनियन लोग है तो उसमें होने चाहिए अब तुम कितने भी तो इन दोनों का यूनियन लोग तो क्या आज जाएगा ओमेगा या जाएगा ओमेगा लार्जर सेट ना और फाइट एंप्टी सेट तो यह है इसका मतलब इस सामगे तो इस स्मॉले सिगमा फिल्ट बोलते हैं फाइट एंड ओमेगा चलो इसका चेकर बता हो है या नहीं है तो मैं चार्ज को लगाता हूं तुम चेक करो क्या यह सिगमा फिल्ट है यस और नो नो सर्ट तो एक नो सर्ट नो सर्ट ते गुरुड़ को जब मेराद आफ तो एक टार नो सर्ट नो इसका चर्ट नो सर्ट एंड प्रट नो सर्ट बोलते हैं तो यह नहीं हो रहे हैं 1, 2, 3 में से 2nd एक हां कॉंपलीमेंट नहीं है यही न है क्योंकि अगर इसका हम कॉंपलीमेंट लेंगे तो क्या आएगा टेल क्या होता है साम्पल एस्पेस में हटा तो यह नहीं है so second वाली condition fail हो गई that does not belong to F2 so इसका मतलब है ठीक है जी तो ये second वाली जो condition है ये वाली fail हो रही है इस example में कि इस वाले का सबका अगर A है तो उसका compliment होना चाहिए तो यहाँ ये है लेकिन इसका compliment नहीं है so this is not a sigma okay इस पर questions नहीं आते jam में बस तुम्हें समझना है कि ये term क्या है ये नहीं question पूछेगा कि वह exam में ये सब इंटराक्री topic है बस चानना है तुम्हें ताकि आगे की चीज़े तुम्हें समझ सको कि इस पर probability defined होता है तो ठीक है तो ये है नहीं है तीसरा गड़ लिखूं मैं अगर f3 मैं इसी example में लिखता हूं है फाइ एच टी और फिर ओमेगा ओमेगा मतलब है एच थी पूड़ा है तो ये पावर सेट हो गया ना है पावर सेट ओफ डाट ओमेगा लेलिया मैंने क्योंकि यहां पावर सेट ओप ओमेगा लेलिया हमने हमने यह बना है कि दिस इस इस सिग्मा फिट सो तिस इस ऑ सिग्मा करें अनुर। कि अभी एट थर्टी पर कॉल कर लेना मुझे लिए ओके तो अभी क्या होगा कि अभी लिखा है इसमें कितना सिग्मा फिल्ट हम बना पाएं है दो ओल्ली ओल्ली टू ना यहां में देखा कि सिग्मा फिल्ट कर पाओं यहां पर इस पॉसिबल नहीं कर पाएंगे तो और कोई पॉसिबिल्टी है नहीं और इन फाक्ट नंबर ऑफ करते हैं चलो सिर्फ हैड और सिर्फ टेल लेकर चेक करते हैं यह बोल रहे ना यह सर अब चेक करो क्या यह सैंपल सब्सक्राइब होगा फाइड है तो देखा उब इसमें पहला कंडिशन था कि फाइव होना चाहिए तो वही वाला नहीं है है तो इसलिए गलत हो गया अच्छा तुमने अगर एड कर दिया माल लो चलो एड कर देते हैं तो यह तो नहीं है चलो तुमने सुचा ठीक है हम फाइड कर सूचछथ ए्सक्परिमेंट करने में कोई दिक्कत नहीं तुम गलतियां करो तो सीको गई सो सब्सक्राइब ने इसमें तो तो उसमें नहीं है अगर इन दोनों का यूणियल लेंगे तो वो होना चाहिए नहीं है एसमें नहीं है तो ये भी नहीं होगा तो और हम नहीं construct कर पाएं तुम try कर सकते हो तो इसके पास तरफ दो ही only two sigma फिल तुम इस से पर बना सकते हो और दूसरे चीज़ है number of element इसमें जो है या तो दो होंगी या चार होंगी सब्सक्राइब करें जो है यह हमने जनरलाइज किया हुआ है एवन एटू एट्री डॉट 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 लिखा है मतलब जितने भी सेट्स अबलेबल है सिग्मा फिल्ड में उसका यूनियल लो इन्फनाइट तक है जोड़े इन्फनाइट सेट लेना है तुम फाइनाइट भी ले सकते हो यह इन्फनाइट तक के दो ठोर सेट्स हां सेट्स ही ऐलिवस तो उनका यूनियल लेंगे तुू या थरी एक फोर या five अगर infinite number of elements कमैं यूनियलَّब लोगे व्होज़ा है सो इसको में रहे स्चिक्ट कर सकता हूं हुं directamente है कि नेका यूनियन तो सिर्ष frankly नहीं देखो यहां है लेकिन हमें कांस्ट्रक्ट करना है तो हमें ऐसे एक्जाम्पल करना है जिसमें ऐसा हो तो जहां होगा सिन सब्सक्राइब हमनी इस लिए सिंप नहीं है g1 कि जा ह乐 की सद्सक्राइब संस् Люб तो चलो पहले प्लास या एक्जमेर्टिक भी डिफाइन कर सकते हैं पहले क्लासिकल डिफाइन कर लेते हैं तो क्लासिकल डिफिनिशन वो है जो तुम बच्वा से पढ़ते आए बच्वा से पढ़ाया गया होगा नंबर फेवरेबल आउटकम उपन तो लाइक क्लासिकल डिफिनिशन ऑफ और लेकिन इसका रेस्ट्रिक्शन यह है सिर्फ इस उसी इवेंट पे या सैंपल स्पेस पे क तो हम लोग क्या जनते थे कि लाइक सब्सक्राइब होना चाहिए है तो हम लोग यह लिखते है कि इफ ओमेगा इस और सांपल स्पेस विद्ध इक वोली लाइक्ली आउटकम्स अधा इक्वली लाइकली आउटकम्स और यह भी है काडिनल्टी ओमेगा कि फाइनाइट होनी चाहिए तो फिर वो नहीं होगा तो दो डिस्टिक्शन एक्वली लाइकली होनी चाहिए और काडिनल्टी फाइनाइट होनी चाहिए and if e v an event associated event लिख लो an associated event then हम लोग यह जानते है probability of event e is equal to number of outcomes in e upon number of outcome in sample space यह हमेशा काम नहीं करते है तभी काम करेगा जब equally likely outcomes होंगे है ना इसको तुम लिखते से number of favorable outcome है अपॉन टोटल नंबर अफ आउटकम है तो यह हमारा था प्लासिकल डेफिंस है है तो यह हमेशा काम नहीं करें जैसे इस example में काम नहीं करेगा अब यहां एक रेकॉर्ड है जब इस पर लिखते हैं तो हमारे पास अलड़ी रहता है तुसरा बोर्ट पर पर आएंगे यह कि तुम्हें लिखना पड़ेगा देना में बेट करना पड़ेगा तो वो भी एक तरीका है यहां पर यह है कि तुम्हें पीडियो बना के इसका वेज़ूंगा गुरुप में तुम्हारे पास रहेगा में साथ के लिए इस पर लिखता हूं तो वह यह बहुत आगे चलता हूं तो मैं एक्जामपल रूट रहा हूं यह बाद जिसको यहां पर यह फॉर्मग आपम नहीं लगा सकते हैं जिसे कोश्चान है कि a coin is tossed until head comes up तो what is the priority that head comes in the first toss only तो हैसे नहीं भी नहीं लगा सकते हैं तो उसके restrictions हैं तो अब आता है एक्जामटिक डेफिनिसन उसमें आज यह यह कभ यूज कर एक कोश्चन लिख लगते हैं यह कभ यूज कर सकते हैं एक जामपल है कि लाइक a pair of dice is thrown इस तरह कोश्चन में हैं तो कुछ नहीं दिया होता हम आजिम करते हैं कि जाई जो है वो फेर डाई है ना तो फेर डाई तो कोश्चन है वाट इस प्रॉब्लिटी डाइट डिफेरेंस से ले लो डिफेरेंस आफ आउटकम्स इस टू मालो ऐसा है तो बताओ किस तरह कोश्चन सा तो मैं अप्लाई कर सकते हो यह वाला को एक प्रॉब्लिटी दिफेरेंस आउटकम्स तरी तो पहला आप्षन है तू बाइन नाइन के सबका सेमा रख चेक कर अपना अपना काल्कुलेशन करो है ना अंद्री स्वास नहीं करना जिर बन बाइन एब बी आप्षन वन बाइन नाइन कोई बात नहीं है ने गलतियां होती है लेकिन ठीक है ट्राइब करो और किसी को और आड़ा है वह बता सकते हैं तो अब एक्जाम मालों इस तरह कुछन आगए कुछ लोग गलत करेंगा अब इस लिए को एक ही होगा कि अच्छा सिर्फ डिफेरेंस बोला है तो तुम्हें ध्यान रखना है पॉजिटिव डिफेरेंस कंसिरेर करना है मतलब लाइक अब तुम क्या कर रहे होगे यहां बताएं ने किसमें सुख़टा आना असा तो नहीं बोला ना प्लिफेरेंस का मतलब यह है कि तुम्हें मॉड लेके चलना है यह बोलना चाहरा रहा है इसका मतलब और तुम करेक्ट कर लो मॉड एक्स माइनस यह इसकी बात कर रहा है कि मॉड एक्स माइनस वाई इस तू एक्स वाई आउटकम्स है रिजल्ट एक्स कोमा वाई कि यह बात कर रहा है तो हो सकता हो जाम में क्लियर कर देगा तो जैसे मैंने इसे लिख दिया डिफ्रेंस पर वहां पॉस्टिव डिफ्रेंस लिख देगा कि मॉड लेना है हाँ था है सबका आप टू बाइन आ रहा होगा कि वो पहले सोरा कंफुजन तो बाइन नाइन हम जैसे क्या है सिंपल तो यह बहुत इजी है न मतलब क्लियर कर दिया मैंने तो तुम्हें सांपल सबको पता है कि वन वन से लेके तो 6-6 तक टोटल होगा आप involved बोल नता हूं कि डिफरेंस 2 है तो राइक वन के साथ 3 हो सकता है 3 के साथ 1 हो सकता है इस तरीक दिफों के साथ 4 होसकता है 4 के साथ 2 हो सकता है क्योंकि मैं difference mod ले रहा हूँ so 4-2, 2-4 mod 2 ही आएगा तो ऐसा ही 3-5, 5-3 4, 6, 6, 4 और possibility है इतना ही तो कितने हो गए अब 8 हो गए न so जब तुम find कर रहा होगे probability of e, देखना कुछ हूट रहा हो तो 8 upon 36 so 2 upon 9 ठीक है तो वह पहले कर देखने से हुआ था क्योंकि तुम्हें यह difference का meaning के लिए नहीं था ओके इस तरह जैसे अब इस तरह को सने एक अक्षर होता है एक जांपल एक और बात करूं मैं कि like find the probability that that a leap year so the question is हाँ leap year has 53 Sundays इस तरह को सने तुमने देखे होंगे पहले पहले में find the probability that a leap year has 53 Sundays क्या चांस है किसी एक leap year में 53 Sunday होगा तो यह तो यह तुम इसका लॉजिक बता होगा कि लाइक हम लोग जानते हैं कि कि लाइक 366 ना तो इसको break करेंगे तो 7 इंटू कितना आता है 52 प्लस सब्सक्राइब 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 करें तो तुम जब 7 से डिवाइड कर रहे होगे 366 को तो यहां 52 और यहां तुम्हारा लास में यहां तू आएगा तो रिमेंडर टू है इस तरीके से लिक रहाऊंगे तो यह तू एक्स्टाइज डिसाइड करेगा कि 53 संडे कब होंगे तो 52 संडे तो पक्का होगा प्लस यह बाकी दो दिन क्या क्या हो सकता है जैसे हो सकता है कि एक संडे से स्टार्ट को तो संडे मंडे तो अगर यह लास्ट टू डे टोटल पॉसिबिलिटी साथ है मतलब यह एक्स्टाइज की टोटल पॉसिबिलिटी यह सेवन है मतलब लास्ट टू डे यह हो सकता है और इनमें से अगर यह फिवरेवल आउटकम क्या है फिवरेवल का मतलब 53 संडे होने के लिए एक्स्टाइज को होना पड़ेगा या तो संडे मंडे या सटेडे संडे यह दो चांस है तो टू फइबरेवल आउटकम है आउट आफ टोटल सेवन पॉसिबिलिटी आइस टू एक्स्टाइज विए इस तरह से दो एक्स्टाइज इस तरह हो सकते हैं टू फइए और वह जब शंडेज होगा टू ऐसे फ़बरेवल आउटकम में जो फुट टू संडेज कर देग अगर यह हुआ था अगर नॉर्मल यह होता तो उसमें वन बाई से बनाता है क्योंकि संडे मंडे तो साथ पॉसिबिल्टी उसमें संडे होगा लास दे तो इस तुम्हारा बेसिक प्रावलिटी का है तो अभी तो प्रावजन्स ट्राई करना ठीक है गुप्ता कभूल में जो चैप्टर है त्योरी और प्रावलिटी वन उसमें तुम सॉल्व करना तो कि यह बेसिक ही है जो कि सब्सक्राइब करेंगे तो अभी एक बुक लेकि इसलिए चल रहे हैं कि इसके एक्जांपल सॉल्व करो जो बीडावट है पूछो तो सबके लिए कॉमन रहेगा और एफिडेंस के हम इस बुक से कर रहे हैं कि इसमें बहुत सारे कुछ एंपल्स हैं और बाकी तुम्हें लेवड़ा इवेंट्स की जो बात किया है उन लोग ने तो बात करोगे तो दिस यूनो अल्रेड़ी बात करोगे तो जैसे अगर मैं बात करूँ कि अगर तो अगर फ़रा खड़ाब लगे तो भी बताना ठीक है तुम लोग जानते हो न कि इवेंट से ए और भी है तो मैंतेमेटिकल इसको क्या लिखते हैं कि अगर ऑफिए यूनियन बी इस अगर जो गाए बट नौट बी या इसको A-B भी लिखते हैं ठीक है दुनों सेम बात है तो अगर सेट थेओरी टर्म में देखोगे तो यहाँ पर ऐसा है ना A एकसेट है B एकसेट है इस इस ए और इस इस बी तो अब क्या होगा जैसे यह वाला पोर्षन जो है इंटरसेक्शन है मतलब सबको पता है जस मैं रिमाइंड करा रहा हूँ तो इस पोर्षन इस ए इंटरसेक्शन जी और यह वाला जो पोर्षन है जो रेट कलर्स में कर रहा हूँ तो क्या होगा ए इंटरसेक्शन B कॉंफ्लिमेंट हां तो इसका नाम है ए इंटरसेक्शन बी कॉंफ्लिमेंट या A माइनस B यह बट नॉट भी ए में से बी का पार्ट बाहर कर दिया और जैसे तीसरा पॉर्शन अगर तुम देखो गई यह जो पॉर्शन है यह जो मैं ब्लू से कर रहा हूँ क्या नाम होगा इसका एक कॉंप्लिमेंट इंटर्सेक्शन भी और बी माइनसे एक कॉंप्लिमेंट सिंद भी या बी माइनस ए या तुम बी पहले लिख लो कोई दिखकर नहीं है तो ओके तो यह सब तुम सब को पता है जस्मेरी वाइस कर रहा हूं ताकि बीच में तुम से सब्सक्राइब करें तो यहां तुम ब्रेक करोगे फिर इंटर्सेक्शन कॉंप्लिमेंट तो बाद में वह अटलास किया तो यह भी तुम प्रेक्ट है लेकिन कोशन करते हुए मैं स्क्राइब फॉर्ट है जैसे बी बट नॉट ए जैसे तुमने अब भी बताया सेम त्रम में ना तो इस बी इंटर सेक्शन ए कॉंप्लिमेंट या वी माइनस ए फिर जैसे आता है नाइधर ए नौर बी इसका मतलब यह हुगा अगर मैं समझाओं तो नॉट ए आंड नॉट इसका मतलब यह हुगा अगर नॉट ए नॉट कुछ भी नहीं होना है अगर तुम देखोगे यह पोर्शन कहा है और यह पहला में लिका था फिर तीन के लिए है तो वैसी हो जाएगा तो इसका अगर तुम देखोगे यह पोर्शन कहां है नाइधर ए नॉट बी सो ए और बी एस यूं कर लोगे तो यह दोनों सर्कल के बाहर का जो पोर्शन है वो होगा नाइधर ए नॉट सर्कल के बाहर का जो पोर्शन है कि और दोरूं सरकल विला के यूनियन है ओके यूनियन दो पता ही तुम लोग को यूनियन का क्या है कि So, A union B is the यह सब को पता है कि इस पार A union B है ओके और अगर देखोगे जैसे इस पार आपके इस पार आपके इस पार करके न तीन सेट हमालो A B C इस लिखा होता है इस तरह को मैथमेटिकल क्या से लिखना चाहोगे आपके इस इस अगर तो A intersection B intersection C Complement Union A Complement intersection B Rebeet, Rebeet, Rebeet Exactly one A की होना चाहिये A. Complement Union B Union C intersection A. Complement सर उनियन भी यहां इंट्र सेक्शन एय युनियन बी कॉंप्लीमेंट उनियन सी कॉंप्लीमेंट उके तर नहीं बार्कि लोग एगर करते हैं मतलब ऐसा है कि A नहीं होगा and B नहीं होगा and C होगा और ए नहीं होगा और बी होगा और और यूनियुद और तो ए होगा and B नहीं होगा C नहीं होगा तो इसको मैं कड़े करेता हूं तो इसको ऐसे लिखते हैं A-B-C ऐसे लिख सकते हो Union B-C-A Union C-A-B या तुमने जो बता है वो यहीं चीज़ है एंटरसेक्शन B कॉंपलिमेंट सब्सक्राइब कॉंपलिमेंट सब्सक्राइब कॉंपलिमेंट यूनियन तो बाकी इस तरह से लिख लोगे तो लोग तो लोग एंड यहां तक किया है अब जैसे निक्स आता है एक्जमेटिक डेफिनिशन जो उससे पहले तो रहा में देखता हूं तो सब्सक्राइब है तो अब यह आता है एक्जमेटिक डेफिनिशन तो एक्चुरी हमारे होस्टल में आज न थोड़ा स्पेशल डीनर है तो आज तो बेसिक ही किया हूं तो तुम यहां से क्या करना अभी तो हमने एक्जमेटिक किया नहीं है तो जो तुम्हारे पास बुक होगा एक्जमेटिक को नेक्स क्लास में करूँगा यहां से नेक्स क्लास में स्टार्ट करेंगे सो लाइक आज मैं जल्दी चुरूंगा नेक्स क्लास करेंगे एक्जमेटिक डेफिनिशन इसके आगे करेंगे जब तक तक तुम क्या करो बेसिक प्रणिटी कर लो लाइक अजया में बेसिक प्रणिटी पर प्रणिटी कर लो और साथ में गुप्ता कपूर से होंबग देखना है तो इसमें चैप्टर है Theory of Probability 1 ठीक है जो गुपता कपूर में जो भुक है उसमें तुम्हें क्या करना है गुपता कपूर भुक से चेप्टर मेरे भुक में 3 है तुम देखना तुम्हारे एडिशन में कौन सा है चेप्टर 3 मेरे में नाम है Theory of Probability है न Theory of Probability 1 तो इसमें Before Exometric Definition जितने examples है वो solve कर लेना मतलब है काफी सारे examples है 22, 25 examples है 22 examples है तो उसको solve कर लेना ठीक है So Exometric Definition मेरे भुक में डेफाइन किया 22 page पे So पहले 21 page पे जितने examples है You can do that ठीक है चेप्टर 3 में 22 page पे Exometric Definition है So first 21 page पे जितने examples है So check करना First 21 page पे Solve करो all examples जो भी doubt नेक्स क्लास में पहले doubt पुछना फिरम आगे बढ़ेंगे Solve all examples क्योंकि वो classical definition सही हो जाएगा एकोले likely है तो उससे हो जाएगा चो कि हम बच्पन में पढ़ते थे वही सब questions है तो इक बार रिविजन हो जाएगा या वही एक वेलेंटाइस के 11-12 की probability में यही सब होगा तो बाकी मैं आज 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 जबती छोड़ रहा हूं नेक्स टाइम से ना कोई देखेंगे अब तो slow slow चलेंगे किसे बोचना है कुछ यह नोट्स में भेज दूँगा ठीक क्लास इस कब-कब रहेंगे आपको मंडे वेडनेस देख फ्राइडे टाइम आज 6 32 8 30 ठीक है लिंक मिला हूँ गूगल गूरूप का अब गूगल का लिंक ने तो गूरूप में आएगा अब पूछो अब सुनागे रहे है तो अब सुनागे रहे हुआ हाँ मेंस नेक्स क्लास में जो पुष्चिंग का डाउट होंगे मिंस एक्सराइस का वो सॉल्फ करेंगे ज़िए तुम सॉल्फ करना डाउट होगा तो मैं सॉल्फ करूँगा हम लोग सॉल्फ करेंगे ऑओ ऑक डाउट करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे ऐसे चलेगा दोबुक हो जाएगा कि एक लोग नोट्बूक बनालो एक्जांपल एक साइज का देन लुए जोपने का प्ली आएका कॉंट